नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Software की आज की Performance के रिगार्डिंग। दोस्तों पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूं, कितने सारे सिग्नल आज जनरेट हुआ थे, कौन कौन सा हमें काम करना था, वो सारी बातें हम लोग करने वाले हैं। तो आज की जो डेट है वो है 4 जनवरी 2024। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको ले चलता हूँ चार्ट के ऊपर। तो ये रहा अपना चार्ट। अब आपने देखा होगा कि आज मार्केट भी जब ओपन हुआ था, ओपन होते ही मार्केट लगातार ऊपर ही भागा था, ठीक है। तो यानी आप चेक कर सकते हैं, अगर मैं फ्यूचर की बात करूं, देखिएगा अपना Banknifty ये फ्यूचर का चार्ट यहाँ पर लगा हुआ है 5 मिनट टाइम फ्रेम पर। अगर जो लोग फ्यूचर में काम करते हैं साहब, देखिएगा कैश फ्यूचर में काम करने का जो तरीका होता है, मैं थोड़ा डिस्कशन करना चाहता हूँ, इसके बाद मैं ऑप्शन पे आऊँगा। अगर आप Banknifty कैश मतलब कि Banknifty फ्यूचर के अंदर अगर आप काम करते हो तो ये वाला जो चार्ट होता है कैश फ्यूचर चार्ट, इस पर आपको सिंपल सा Banknifty ये अपना यहाँ पर फ्यूचर निकाल लेना है। और यहाँ पर देखिएगा जैसे कि आज जो वर्क हुआ था फ्यूचर के अंदर, वो देखिएगा मॉर्निंग में यहाँ पर एक बाय का सिग्नल जनरेट हुआ था जो कि 48,134 से जनरेट हुआ था, जिसमें देखिएगा जब बाय किया जाता है फ्यूचर के अंदर तो क्या क्या कंडीशन चेक की जाती हैं। सबसे पहली कंडीशन होती है येलो लाइन के ऊपर ये बाय जनरेट होना चाहिए, स्टार्टिंग के तीन इंडिकेशन अपने ग्रीन होने चाहिए और पाइवोट लेवल की वैल्यू के ऊपर मार्केट बाय होना चाहिए। अगर ऐसा है तो डेफिनेटली आपको टारगेट मिलेगा ही मिलेगा। अब यहाँ पर देखिएगा आपको शॉर्ट टर्म आपका क्या है, ग्रीन सॉरी अपना ब्लू कलर में है और लॉन्ग टर्म आपका रेड है। यानी कि साहब आपको यहाँ पर टारगेट जो मिलेगा, फर्स्ट टारगेट डेफिनेटली मिलेगा, हमें यहाँ पर कंफर्म हो गया। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म भी यहाँ पर अगर ये ब्लू कलर में होता तो डेफिनेटली आपको सेकंड टारगेट मार्केट एक ही बार में यहाँ पर अचीव करके दे देता। लेकिन सेकंड टारगेट आपको हालांकि मिला, लेकिन मार्केट में क्लोजिंग टाइम पे मिला है। तो साहब ये तो हो गई फ्यूचर में ट्रेड करने वाली बात। अब मैं बात करना चाहूँगा ऑप्शंस के अंदर, तो ऑप्शन में कैसे काम किया जाता है वो सीख लेते हैं और आज भाई मार्केट में कैसे क्या वर्क हुआ था वो सारी बातें मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिएगा ऑप्शन में काम करने के लिए एक स्ट्राइक प्राइस की जरूरत पड़ती है, तो वो आपको कैसे मिलेगी, आपको सिंपल सा Banknifty का फ्यूचर का चार्ट ओपन करना है और यहाँ पर जो ओपनिंग कैंडल होगी उस पर ऑटोमेटिक इस तरह की एक लाइन ड्रॉ होके आती है। आपको समझ जाना है कि अपनी ओपनिंग कैंडल है। अब साहब जैसे मैं ओपनिंग कैंडल पर क्लिक करूंगा यहाँ पर, तो देखिएगा आज की जो ओपनिंग कैंडल है इसकी सारी वैल्यू हमें शो कर रही है। जैसे ओपनिंग कैंडल का हाई कितना था, ओपनिंग कैंडल का लो कितना था, ओपनिंग कैंडल का ओपनिंग प्राइस कितना था, ओपनिंग कैंडल का क्लोजिंग प्राइस कितना था, वो सारी बातें हमें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो हमें सिंपल सा अभी यहाँ पर देखिएगा जो ओपनिंग प्राइस है अपनी, ये देखना है। ओपनिंग प्राइस से हम ये पता कर लेते हैं कि आज का हमें स्ट्राइक प्राइस कौन सा रखना है।
ठीक है, तो देखिए ओपनिंग प्राइस कितनी है, अड़तालीस हजार जीरो बासठ, यानी कि अगर मार्केट ओपन होता है अड़तालीस हजार जीरो पचास अगर ओपन होता है तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ अड़तालीस हजार का ही हम स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर सिलेक्शन करते हैं। लेकिन अड़तालीस हजार जीरो साठ के ऊपर अगर मार्केट ओपन होता है तो हमें सिंपल सा करना क्या है, अड़तालीस हजार एक सौ सिलेक्शन करना है। अब यहाँ पर अड़तालीस हजार जीरो बासठ है तो हम यहाँ पर अड़तालीस हजार जीरो एक सौ सिलेक्शन करेंगे। ठीक है, ये देखिएगा अड़तालीस हजार एक सौ का मैंने यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस लगाया, अड़तालीस हजार एक सौ, ये देखिएगा तो अड़तालीस हजार के एक सौ का कॉल भी आ गया और पुट भी आ गया। ठीक है, अब हम चलते हैं यहाँ पर ऑप्शन चार्ट के ऊपर। तो ये रहा अपना ऑप्शन चार्ट और यहाँ पर देखिएगा सारी बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे क्या आज वर्क हुआ, वो सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। हालांकि देखिए मैं दोस्तों, मैं मेरा बता दूं भाई, मैंने आज वर्क नहीं किया क्योंकि सर मैं अभी लगभग चाहता हूं कि लगभग नेक्स्ट वीक वर्क करूं, इसलिए मैंने आज कुछ वर्क नहीं किया। हालांकि सर मन तो हो रहा था कि ट्रेड करूं कि यार अच्छा मार्केट चल रहा है, लेकिन साहब कुछ रूल होते हैं जो फॉलो करता हूं, तो सर इसलिए मैं ट्रेड नहीं किया। ठीक है, हालांकि ट्रेड करूंगा next week sir definitely per day अपन ट्रेड करेंगे। तो अगला एक और दिन कल का भी है, तो कल भी हालांकि मैं ट्रेड नहीं करूंगा, लेकिन हम नेक्स्ट वीक से डेफिनेटली ट्रेड करने वाले हैं। लेकिन भाई ट्रेड किया हो या ना किया हो, लेकिन Software कैसे वर्क किया वो सारी बातें मैं बताने के लिए मैं वीडियो आपके सामने लेके आया हूँ। तो देखिएगा मैं इसकी सेटिंग कर लेता हूँ, जैसे कि हमें आज की यहाँ पर देखना है Performance, तो मैं टुडे का सिलेक्शन कर लेता हूँ और एंडिंग डेट मैं कल की रखता हूँ यहाँ पर, ताकि हम यहाँ पर पूरा देख सकें। अब देखिएगा मैं स्टार्टिंग कर देता हूँ, प्ले कर देता हूँ उसको। ठीक है, अब देखिएगा जैसे मार्केट ओपन हुआ तो ओपन होते से भी कुछ इस तरह से आपको मार्केट दिखाई दिया। तो ओपनिंग कैंडल पे हालांकि यहाँ पर देखिएगा इसने ये बना के दिया था री एंट्री, लेकिन नेक्स्ट कैंडल जनरेट जब हुई तो री एंट्री यहाँ से हट चुकी थी, तो ये वाला सिग्नल ट्रेड नहीं करना था। इसके बाद देखिएगा फिर थोड़ा बहुत मार्केट आगे बढ़ा, साइडवेज चला और इसी तरह से मार्केट लगभग चलता रहा। लेकिन वही मार्केट के अंदर देखिएगा फिर से इसने कोशिश की थी री एंट्री बने, देखिए मैं कैंडल छोटी भी कर देता हूँ, देखिए री एंट्री नहीं बनी। ठीक है, इसके बाद देखिएगा मार्केट थोड़ा और आगे चला और आगे चलने के बाद इसने री एंट्री बनाने की बार बार कोशिश कर रहा था मार्केट, लेकिन री एंट्री बना नहीं पा रहा था। ठीक है, तो हम लगभग इसी के इंतजार में करते रहे कि भाई मार्केट कुछ री एंट्री या फिर री एंट्री बना के देगा, लेकिन ऐसा मार्केट ने कुछ नहीं किया। और भाई मार्केट ने देखिएगा री एंट्री बनाने की कोशिश तो बहुत की, लेकिन बन नहीं पाई। फिर मार्केट ने देखिएगा इस तरह से चाल चली और मार्केट थोड़ा नीचे आया। नीचे आने के बाद देखिएगा मार्केट थोड़ा साइडवेज हुआ। ठीक है, इसके बाद भी मार्केट ने भाई हमें फिर से यहाँ पर एक एंट्री करवाई थी, जो कि मैंने देखी थी उस टाइम भी मुझे भी लग रहा था कि ट्रेड करना चाहिए। जैसे कि ये देखिएगा यहाँ पर ये देखिएगा साहब यहाँ पर, अब यहाँ पर देखिएगा आपका री एंट्री, ये कैंडल अपना जनरेट हुआ है। मैं थोड़ा इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको चीज़ें क्लियरली दिखाई दे। अब ये कैंडल अगर आप चेक करोगे तो कैंडल के ऊपर देखिएगा ट्रायंगल एक जनरेट हुआ ये वाला, और जैसे कि मैं नेक्स्ट कैंडल पे आता हूँ, जैसे अपनी नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर जनरेट हुई तो देखिएगा री एंट्री आपकी यहाँ से हटी नहीं, री एंट्री आपकी वहीं पर बरकरार है, ठीक है। तो आपको नेक्स्ट कैंडल से एंट्री करना था। अब सपोज कीजिए आपका एंट्री लगभग 344 के पास भी हो गया, भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसके बाद देखिए मार्केट में किया क्या, इसके बाद देखिएगा मार्केट आपका एकदम भागा और देखिएगा मार्केट लगभग देखिएगा क्या शानदार मार्केट के अंदर तेजी यहाँ पर देखने के लिए मिली। तो सर ये वाला जो सिग्नल था, तो सर ये देख के सर मन में एकदम वो कहते ना हलचल हुई कि यार ट्रेड कर लेते क्या जा रहा था यार। लेकिन सर मैं, मैं पहले आपसे बोल चुका हूँ मैं 5 तारीख तक लगभग ट्रेड नहीं करूंगा, अगले वीक में ट्रेड करूंगा। तो भाई यहाँ पर क्या हुआ, मैंने अपने आप को कंट्रोल किया और यहाँ पर देखिएगा इतना सारा प्रॉफिट सर मैंने छोड़ दिया आज। अगर मैं बात करूं, मैं आपसे बोल रहा हूँ 344 से भी आपकी अगर एंट्री हो जाती तो अगर आप यहाँ तक देखिएगा, अगर इसमें ले लेते तीन चार सौ पचपन, अगर एग्जिट पॉइंट पर तक भी बात करूं तो आप लगभग चार सौ रुपये तक भी अगर एग्जिट करते तो भाई कितना पैसा मिलता, 60-70 पॉइंट आपको इजीली मिल जाते साहब, ठीक है। तो भाई काफ़ी अच्छा एक रिटर्न यहाँ पर मिला था, यहाँ पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर देखिएगा मूवमेंट अपन को नजर आया और काफ़ी अच्छा आज मार्केट ने ट्रेंड बना के दिया था, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। और दोस्तों देखिए मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कुछ लोग भाई मार्केट में आजकल ब्लेम करने के लिए भी बैठे हैं। कुछ लोग कहते हैं सर ऐसा होता है क्या, पैसा बनता होगा क्या, ऐसा होता तो हर कोई कानिया करोड़पति होता, वो इस तरह से। तो भाई ऐसा बहुत से लोग बोलते हैं मुझसे, सर मेरे पास आज दो कॉल आए थे, कंपनी का कॉल था किसी का और एक किसी का एक और कॉल था। उन्होंने सर ऐसा बोला था कि सर मार्केट में अगर पैसा बन रहा होता ना तो मैं ये सब कंपनियां बंद करके मैं यही करता। भाई उनका ऐसा मेरे को बोलना था, तो मन में ऐसा लगा कि यार पैसा तो बनता है, कोई दिक्कत नहीं, आप एक कंपनी बंद करके पैसा ला के इसमें काम करके देख लो।
New period. New candle start.
लेकिन सर मैंने ऐसा बोला नहीं, मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं सर, आपको लग रहा है पैसा नहीं बनता तो कोई दिक्कत मत ट्रेड करो। सर देखिएगा ट्रेड करने से पहले आपको अपने आप को ही प्रिपेयर करना पड़ेगा। मेरा कहने का मतलब यह है, एक्चुअली क्या होता है ब्लेम करना, ब्लेम करना सर आसान होता है, लेकिन अगर यहाँ पर देखो सर यहाँ से री एंट्री हुई साहब, यहाँ से यहाँ तक मार्केट गया, तो क्या मेरे Software ने मेरे ही पास गया क्या, आपके पास Software आपके पास ऐसा नहीं हुआ क्या? हुआ ऐसा। अब सिंपल सा आपको यहां से एंट्री करना था, यहां तक एग्जिट करना था, पैसा मिलता कि नहीं मिलता? डेफिनेटली मिलता। लेकिन अगर आप ब्लेम करो सर आप ट्रेड कर सकते हो, सर मैं लेकिन ट्रेड नहीं कर सकता क्योंकि मैं है ना थोड़ा ढीला किस्म का आदमी हूँ। अगर ऐसा है सर तो भाई ढीले आदमी सर मार्केट में पैसा नहीं कमाते हैं। यहाँ पर आपको चुस्त तंदुरुस्त रहना पड़ेगा और एकदम एंट्री करना पड़ेगा सर, मार्केट मौका नहीं देता। मार्केट में सर पैसा बरस रहा है, दम हो तो लूट लो, सिंपल सा यह फंडा है साहब। आपके सामने सब चीजें हुई हैं, आपके सामने सांप निकल गया, दम हो तो मार दो उसको।
ये चीज है साहब। तो भाई यहाँ पर करना क्या है, ब्लेम नहीं करना। बहुत से लोग यही करते हैं, ऐसा होता है क्या, ऐसा होता तो मैं ये कर देता। भाई ऐसा होता है, करके देख लो, नहीं माने तो ठीक है। तो भाई यहाँ तक क्लियर है, हम आगे बढ़ते हैं। अब जैसे मैं इसको प्ले करता हूँ देखिएगा, अब आगे बढ़ लेते हैं। अब आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिएगा मार्केट फिर से साइड में चला, मार्केट साइड में चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आराम करेंगे अपन, कोई ट्रेड नहीं करना, बिल्कुल मार्केट से दूर रहो। इसके बाद देखिएगा मार्केट हमें फिर से एंट्री करवाएगा, हम फिर से यहाँ पर मजे लेंगे, फिर से यहाँ पर पैसा बनाएंगे। साहब टाइम देना पड़ता है चीज़ों को। और यहाँ पर अपने पास जो चीज़ है सर, इतनी शानदार चीज़ है, इसका कोई तोड़ नहीं है। अब सर यहाँ पर देखिएगा, अब यहाँ पर क्या हुआ, इस कैंडल पर एक री एंट्री जनरेट हुआ। मैंने आपसे क्या बोला है कि री एंट्री जब जनरेट होगा क्या क्या चीज़ चेक करना, नीचे वॉल्यूम चेक करना, ऊपर स्ट्रेंथ चेक करना, स्ट्रेंथ काफी अच्छा है। लेकिन हम एंट्री कब करते हैं, हम एंट्री करते हैं साहब सेकंड कैंडल पे, ठीक है। थोड़ा इसको पीछे करता हूँ, ये देखिएगा, थोड़ा इसको पीछे करता हूँ, ये देखिएगा। जैसे अपनी सेकंड कैंडल जनरेट हुई, कैंडल जनरेट हुई ग्रीन और एकदम वो व्हाइट में कन्वर्ट हो गई, तो क्या करेंगे, ट्रेड करेंगे कि नहीं करेंगे? ट्रेड नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी एंट्री कैंडल साहब व्हाइट है, और एंट्री कैंडल अगर व्हाइट है तो क्या होगा, ट्रेड नहीं कर सकते। लेकिन सपोज कीजिए ट्रेड कर लिया हमने, जैसे अपनी कैंडल जनरेट हुई है वाली, भाई हमारी स्पीड तेज है, पहले ग्रीन थी, एंट्री कर ली, फिर व्हाइट में कन्वर्ट हो गई, तो करना क्या है, थोड़ा सा वेट करो कैंडल क्लोज होने का, जैसे नेक्स्ट कैंडल जनरेट होगी यहां पर एग्जिट कर जाओ। लेकिन अगली कैंडल जनरेट हुई, यहां पर फिर से री एंट्री बना, थोड़ा सा फिर से वेट करेंगे, फिर से वेट करने के बाद देखिएगा अगली कैंडल क्या आएगा, अगली कैंडल आपकी ग्रीन है, तो भाई उसके अंदर बने रहेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। हम करते क्या है, हमने यहां से क्या किया, हमने यहां से एंट्री सिग्नल जनरेट हुआ, नेक्स्ट कैंडल से एंट्री करते हैं, नेक्स्ट कैंडल लेके हमारी व्हाइट बन गई, और हम एंट्री अगर नहीं करी है तो कोई बात, कोई बात नहीं, बहुत अच्छा है।
New period.
लेकिन अगर एंट्री कर ली है तो एकदम भी एग्जिट नहीं करना, थोड़ा सा वेट करो, कैंडल जैसे क्लोज होगी अगली कैंडल का वेट करो, वहां पर आपको एग्जिट करना है। लेकिन सर यहां पर फिर से री एंट्री जनरेट हुई, तो री एंट्री मतलब क्या होगा, मार्केट में एंट्री करना है, तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर री एंट्री बनी तो क्या होगा, ये क्या है, सिग्नल कैंडल, और ये अपनी बनी एंट्री कैंडल, तो आप यहां पर फिर से एंट्री करोगे। अगर आपने एंट्री नहीं करी है तो, एंट्री अगर कर रखी है तो बने रहो, अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। जैसे सर यहां से आगे बढ़े, देखिए मार्केट ने क्या किया, मार्केट और आगे गया और यहां से मार्केट ने लेकिन व्हाइट कलर की कैंडल यहां पर जनरेट करके दे दी।
Trade. Hello smart trader, buy some bots.
तो फिर यहां पर अगर व्हाइट कलर कैंडल जनरेट हो गई, अगर आपने यहां पर भी एंट्री कर रखा है तो आपको एग्जिट यहां पर करना ही करना पड़ेगा। अगर आपने यहां से एंट्री किया तो स्ट्रिक्टली आपको यहां पर एग्जिट करना ही करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि री एंट्री जब सिग्नल जनरेट होता है, री एंट्री के बाद कोई भी व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट हो तो आपको वहां पर एग्जिट करना ही पड़ता है। This is the rule, और रूल फॉलो करोगे तो फायदे में रहोगे साहब।
ठीक है, तो यहाँ पर एग्जिट करना है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे अगर 304 305 पे एंट्री करी हो तो 305 पे आपने एग्जिट कर लिया। मान के चलिए आपने सेकंड कैंडल यहाँ पर वो 390 395 से एंट्री करी हो तो भी आपने यहाँ पर एग्जिट किया, नुकसान साहब नहीं हुआ, नुकसान नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हम मार्केट के साथ चलने वाले हैं, मार्केट के रूल फॉलो करने वाले हैं। इसके बाद देखते हैं क्या हुआ। इसके बाद देखिएगा मार्केट नीचे गिरना शुरू कर दिया। ठीक है, गिरना तो कोई दिक्कत नहीं, जाने दो मार्केट को कहीं भी जाने दो, लेकिन फिर फिर से मार्केट साहब मौका देगा, फिर से हमें ट्रेड करना है।
Buy, buy trade. Hello smart trader.
ठीक है, मार्केट ने यहाँ पर एंट्री करने के लिए आया, लेकिन मार्केट वहां पे सस्ते नहीं कर पाया था।
Buy some lots. Buy trade. Hello smart trader.
अब यहां पर देखिएगा साहब, ये देखिएगा क्या हुआ, सिग्नल बना यहां पर, नीचे वॉल्यूम क्या है, ग्रीन है, स्ट्रेंथ कितना है, 78% स्ट्रेंथ अपना ग्रीन है।
Buy some lots.
एंट्री करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? एंट्री करना चाहिए। क्यों? सेकंड कैंडल हम लोग एंट्री करेंगे। आपका सिग्नल कैंडल ये रहा और अपना एंट्री कैंडल ये रहा और एंट्री कैंडल अपना ग्रीन है, तो एंट्री करेंगे साहब। तो एंट्री कितने से होगा? चार सौ बारह रुपए से मान चलिए एंट्री अपना हो गया। अब क्या करेंगे, ठीक है, अब क्या करेंगे, हमने यहाँ पे एंट्री कर लिया तो पहली बात तो क्या है, अपनी ये कैंडल यहाँ पर क्या हो गई, व्हाइट में कन्वर्ट हो गई। ठीक है, अपनी एंट्री कैंडल थी व्हाइट में कन्वर्ट हो गई। अब लेकिन यहाँ पर क्या नियम आता आपको पता होगा, जब फ्रेश सिग्नल जनरेट होता है, ठीक है, फ्रेश सिग्नल मतलब क्या, जहां पर बाय लिख के आया, री एंट्री जब होता है वहां पर क्या करते हैं, व्हाइट कैंडल जनरेट हुआ, एग्जिट कर जाते हैं। लेकिन जब फ्रेश सिग्नल जनरेट होता है, बाकी कंडीशन फुलफिल होती नीचे की या अपनी स्ट्रेंथ की, तो यहां पर हम एग्जिट नहीं कर पाते, क्योंकि हम यहां पर इसलिए एग्जिट नहीं करते, हम तब एग्जिट करेंगे जब हमारे या तो एस एल ना रेड कलर की लाइन दिखाई दे रही है, ये आपकी ब्रेक हो जाए या फिर ऊपर फर्स्ट टारगेट अचीव हो जाए, इसके बाद व्हाइट कैंडल बने तो ही एग्जिट करेंगे, अदरवाइज नहीं कर सकते।
New period.
ठीक है, और अब देखते हैं क्या हुआ। इसके बाद देखिएगा मार्केट ने भी अपना जो चाल चली है और मार्केट देखिएगा ऊपर ही भागा है, और मार्केट ने देखिएगा फर्स्ट टारगेट अचीव कर दिया, इसके बाद फिर व्हाइट कैंडल जनरेट करके दी, मतलब क्या होगा, एग्जिट करना है साहब, क्योंकि व्हाइट कलर कैंडल बन गई है। ठीक है, फर्स्ट टारगेट अचीव होने के बाद अगर व्हाइट कलर कैंडल जनरेट हो रही है तो आपको स्ट्रिक्टली एग्जिट करना है। ठीक है, लेकिन फर्स्ट टारगेट अचीव नहीं होता, पहले व्हाइट कलर कैंडल जनरेट होती तो एग्जिट नहीं करते। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जैसे हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, देखिए हम एग्जिट कर चुके हैं, हम पूरा मार्केट हम फालतू बैठे हैं, कोई दिक्कत नहीं, अभी कोई टेंशन नहीं लेना। फिर से हम वेट करेंगे मार्केट के अंदर फिर से कुछ ना कुछ जनरेट हो, और जैसे जनरेट होगा डेफिनेटली हम काम करेंगे। दोस्तों देखिएगा मार्केट में जब काम करते हैं ना साहब, चील की नजर रखनी है साहब, वो कहते हैं ना बाज की नजर रखनी है। क्यों? क्योंकि साहब बात ही होती है मार्केट को बस देखना, टकटक ला के जहां मौका मिला वहां पे ट्रेड करना साहब, तो आपको पैसा जरूर मिलेगा।
Buy trade, buy trade.
लेकिन अगर आप मार्केट में कंडीशन फुलफिल हुई और आप मार्केट को वहां पर ढंग से काम नहीं कर पा रहे हो तो ऐसा कुछ नहीं करते, वहां से दिक्कत आएगी आपको।
Hello smart trader. Buy some lots.
अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर कुछ लोगों मेरे पास कॉल आया था, इसलिए मैं आपको सब चीज़ें बताना चाहता हूँ, थोड़ा पीछे कर लेता हूँ, ये देखिएगा। अब देखिएगा क्या हुआ, जिस कैंडल पर आपका सिग्नल जो जनरेट हुआ था ये वाला, अगर आप इसको देखेंगे तो क्या हुआ था, तो साहब यहाँ पर देखिएगा जब कैंडल्स अपना सिग्नल जनरेट जब हुआ तो उस टाइम देखा आपने, उस टाइम वॉल्यूम रेड था, लेकिन अगली कैंडल हमारी जनरेट हुई, ठीक है, उस टाइम पर अगर आप देखोगे तो क्या था, वॉल्यूम उस टाइम पर रेड था, लेकिन थोड़ी देर बाद यानी कि कैंडल की क्लोजिंग के पास जैसे अपना कैंडल मतलब कि ना थोड़ा ऊपर गया तो वॉल्यूम हमारा ग्रीन हो गया और यहाँ पर देखिएगा लाइन हमारी ये ग्रीन में कन्वर्ट हो चुकी है। स्ट्रेंथ भी लगभग 68 परसेंट था। तो आप यहाँ पर अब एंट्री करोगे ना कि पहले, यानी कि जैसे कि मान के चलिए यहाँ पर अगर मैं बोलूँ एंट्री करने का तो गलत है साहब, एंट्री नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? वॉल्यूम रेड है, लाइन अभी क्या है, ये भी रेड है, लेकिन ये देखिएगा कैंडल थोड़ा सा एकदम कैंडल जब इसके अंदर उछाल आया, कैंडल एकदम ज्यादा हुआ, वॉल्यूम ग्रीन हो गया, लाइन ग्रीन हो गई, स्ट्रेंथ आपका 68 परसेंट ग्रीन है। तो आप यहां से एंट्री करोगे साहब, यहाँ पे एंट्री प्राइस कितना है 389, तो यहां से एंट्री करोगे। आपको एसएल लगाना है, टारगेट लगाना है, जो भी हो उसका welcome है। इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसके बाद देखिए मार्केट उस तरह से चला, थोड़ी व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट हुई, डरने का बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर आप सही हो ना तो मार्केट आपसे पैसा नहीं ले सकता, आपको पैसा दे के जाएगा। और आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं क्या हुआ, ये देखिएगा मार्केट ने आपका फर्स्ट टारगेट अचीव किया, ठीक है, पैसा अचीव मतलब पैसा बुक किया, टारगेट अचीव किया, बस बात खत्म हो गई, ठीक है। इसका देखिए अगर जिन लोगों ने यहाँ पर होल्ड किया होगा उसको, क्योंकि क्लोजिंग टाइम था, क्लोजिंग टाइम मार्केट क्या करता है भाई, कभी-कभी एकदम तेज मूवमेंट भी दे देता है। तो इसके बाद देखिएगा मार्केट ने फिर सेकंड टारगेट भी दिया था और देख सकते हैं मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा उछाल आया था क्लोजिंग टाइम पे, देख सकते हैं सेकंड टारगेट आपका एकदम अचीव हो गया था, ठीक है। तो इस तरह से आज मार्केट ने सर चाल चली है। अब मुझे यहाँ पर एक चीज़ बताओ, कहीं भी पूरे सिनेरियो के अंदर, पूरे इसमें ट्रेडिंग के अंदर कहीं से कहीं तक नुकसान हुआ क्या? नहीं हुआ। अब नुकसान कौन लोग करते हैं सर, थोड़ा मैं वो आपको बताना चाहता हूं, ठीक है। अब नुकसान कौन लोग करते हैं साहब, सब कुछ अच्छा चल रहा है लेकिन जो डरपोक लोग होते हैं सर वो क्या करते हैं, वो नुकसान बुक करते हैं, प्रॉफिट बुक नहीं करते। जैसे यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा, यहाँ से सर मेरे को कुछ लोग अभी भी कॉल करते हैं सर कि यार ऐसा क्यों, थोड़ा मैं इसको पीछे कर लेता हूँ, देखिएगा आपको बताना चाहूँगा। ये देखिएगा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि थोड़ा मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। तो ये देखिएगा जब ये सिग्नल जनरेट हुआ था ये वाला, तो भाई यहाँ पर क्या हुआ, कुछ लोग ये बोलेंगे कि सर आपका सिग्नल जो जनरेट हुआ ना कोई दिक्कत नहीं, उस टाइम पे एसएल कितना था, ट्रेलिंग एसएल, तो ट्रेलिंग एसएल की जो वैल्यू थी उस टाइम पे, ये रेड कलर की जो लाइन आपको शो कर रही है वो ही आपकी ट्रेलिंग एसएल की वैल्यू है। कितना है, 343। आपका बाइंग लगभग कितना चल रहा है, तीन सौ इक्यासी रुपये नब्बे, लेकिन हमने लगभग इसको बाय किया लगभग तीन सौ नवासी, तीन सौ पिचासी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ट्रेलिंग एसएल सब क्या होता है, जैसे जैसे प्राइस आगे बढ़ेगी तो ये ट्रेलिंग एसएल धीरे धीरे आगे बढ़ता जाएगा। कैसे बता देता हूं।
थोड़ा इसको मैं आगे करता हूँ, जैसे देखिएगा अगली कैंडल हमारी जनरेट हुई, ये वाली जनरेट हुई, अभी फोर्टी मतलब थ्री फोर्टी थ्री है। अब देखिएगा जैसे प्राइस थोड़ा आगे बढ़ेगा तो क्या होगा, ट्रेलिंग एसएल की वैल्यू चेंज हो जाएगी। अभी देखिए प्राइस थोड़ा नीचे आया, ट्रेलिंग एसएल के अंदर कोई बदलाव नहीं है, लेकिन जैसे ही प्राइस आगे बढ़ेगा तो क्या होगा, ट्रेलिंग एसएल चेंज हो जाएगा। ये देखिएगा फर्स्ट टारगेट अचीव हुआ, ट्रेलिंग एसएल कितना हो गया, तीन सौ चौवालीस रुपये हो गया। ठीक है, फर्स्ट टारगेट अचीव हुआ, प्रॉफिट बुक करके बाहर भाग जाओ साहब, क्योंकि वैसे मार्केट का टाइम हो चुका है। लेकिन अगर बाहर हम नहीं निकल पाए और फिर हमें ट्रेलिंग एसएल के थ्रू ही काम करना, तो क्या करेंगे हम, ट्रेलिंग एसएल की यहाँ पर क्या है वैल्यू कितनी आ रही है, तीन सौ चवालीस। अब देखिएगा मार्केट जैसे ही आगे गया, ठीक है, जैसे मार्केट और आगे जाता है देखिए कितना हुआ, 359 आपकी एसएल वैल्यू आ गई है। इसके बाद देखिएगा और देखिएगा मार्केट के अंदर मूवमेंट हुआ, इसके बाद देखिएगा 362 एसएल की वैल्यू आ चुकी है। और आगे देखिएगा जैसे जैसे मार्केट आगे गया, देखिए आपकी एसएल वैल्यू कहां पहुंच गई, चार सौ नौ रुपए पहुंच गई साहब। ठीक है, तो इस तरह से ट्रेलिंग एसएल मतलब होता क्या है, प्राइस के अकॉर्डिंग एसएल को ऑटोमेटिक चेंज होना, this is called trailing SL. ठीक है, अब भाई बहुत से लोग बोलते हैं कि भाई हम जब बाय करने जा रहे हैं सर, तो भाई प्राइस यहाँ पे चल रही चार सौ पचपन, एसएल यहाँ पर ये दिख रहा है चार सौ नौ रुपये, और कभी कभी जब मार्केट थोड़ा नीचे जब आता है ना तो ट्रेलिंग एसएल वैल्यू वहीं पर रहती है। ठीक है, फिर बोलते हैं सर ट्रेलिंग एसएल वैल्यू ऊपर जा रही है और लेकिन प्राइस सर यहाँ पर नीचे आ रहा है, सर ऐसा क्यों? सर सिंपल सी बात है, अपना जो सिस्टम है ना ये ओनली बाइंग बेस्ड सिस्टम है, बाइंग बेस्ड यानी कि ओनली हम कॉल भी बाय कर रहे हैं, पुट भी बाय कर रहे हैं, और उसके साथ जब भी हम बाय करेंगे, भले आप री एंट्री करो भले आप फ्रेश एंट्री करो, सिंपल सा आपको ट्रेलिंग एसएल ही लगाना है बस। ठीक है, तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आप अभी चेक करोगे कि सर अभी मैंने यहां पर क्लिक किया, सर मुझे प्राइस दिख रही है चार सौ सोलह रुपये, यहाँ पे क्लिक किया सर मुझे प्राइस दिख रही है तीन सौ छियासी रुपये, लेकिन ट्रेलिंग एसएल चार सौ नौ दिख रही है। तो भाई आपने यहाँ पर क्लिक किया ना, तो इस कैंडल की वैल्यू आपको शो कर रही है। लेटेस्ट चेक करो तो आपको ट्रेलिंग एसएल की वैल्यू और प्राइस के अंदर काफी डिफरेंस दिखाई देगा। लेकिन जैसे ही ये प्राइस नीचे जाती है, जैसे कि आपका जो रेड कलर की जो लाइन है, रेड कलर की जो वैल्यू, इसको अगर क्रॉस करके नीचे आती है तो क्या होगा, अपना सिस्टम सेलिंग तो देते ही नहीं है, तो सेलिंग की यहाँ पर प्राइस शो करती ही नहीं है। तो भाई आपको अगर प्राइस दिखाई दे रही है तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तर, लेकिन आपको लग रहा है कि ट्रेलिंग एसएल अभी भी चार सौ नौ ही दिखाई दे रहा है, भाई वो दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि ओनली ये बाइंग पकड़ रहा है, सेलिंग नहीं पकड़ रहा है सर। सेलिंग अगर पकड़ता तो एसएल आपके वैल्यू यहाँ चेंज हो जाती है, लेकिन बाइंग की वैल्यू पकड़े हुए ही है, इसलिए आपको यहाँ पर ये प्राइस दिखाई देती है। तो ये तो हो गया साहब किसकी बात, कॉल ऑप्शन की। अब बात करते हैं पुट ऑप्शन में क्या हुआ। तो सर बताना चाहूंगा पुट ऑप्शन मॉर्निंग से ही लगातार गिरा है और पुट ऑप्शन के अंदर आज एक भी काम नहीं हुआ है। इसलिए देखिएगा यहां से मार्केट ओपन हुआ, लगातार नीचे गिरा, बाय सिग्नल जनरेट हुआ। अगला देखिए कैंडल पे यहाँ पर वॉल्यूम नेगेटिव था, स्ट्रेंथ नेगेटिव था, तो टोटल पुट ऑप्शन नीचे गिरा है तो पुट ऑप्शन में आज कोई भी काम नहीं हुआ। आज जो भी काम हुआ सिर्फ और सिर्फ कॉल ऑप्शन के अंदर काम हुआ, तो सारी चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। और मैं फिर से बोलना चाहूँगा दोस्तों, अभी भी हमारे यहाँ पर ऑफर चल रहा है न्यू ईयर का, तो जो लोग ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं सर बिल्कुल आपका वेलकम है और यहाँ पर ऑफर का लाभ आप उठा सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों सिंपल सी बात है भाई, मार्केट के अंदर अगर पैसा बनाना है दोस्तों तो सच में ये कह रहा हूँ, ये चीज़ दिल से कह रहा हूँ साहब, रूल फॉलो करना सीख जाओ बस।
New period. New candle start.
रूल फॉलो करो डेफिनेटली आप पैसा बनाओगे। लेकिन अगर आप मार्केट में परेशान होते रहोगे, टेंशन लेते रहोगे, रूल फॉलो नहीं करोगे तो भाई पैसा नहीं बनेगा। तो सिंपल सा फंडा यही है साहब, मेरे ज़िंदगी का पूरा मतलब निचोड़ मैं आपको सामने शेयर करता हूँ। और देखिएगा आज हालांकि काफ़ी अच्छा मार्केट था, ट्रेड कर सकते थे, अच्छा काफ़ी खासा पैसा बना। सर मेरा रूल क्या होता है कि सर मैं पाँच तारीख तक काम नहीं करूँगा तो नहीं करूँगा, सिंपल सी बात है। क्योंकि आपको पता है सर अपन एक दिन भी काम करेंगे एक लाख रुपए कहीं नहीं गया, ऐसे ही कमा लेंगे। तो भाई जल्दबाजी किस बात की, नहीं करना, कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे। मंडे जब काम करेंगे काफ़ी अच्छा पैसा बनेगा। तो सिंपल से सर ये बात है, सारी चीज़ें रूल ज़िंदगी में होना चाहिए तो ही पैसा बनता साहब। रूल अगर नहीं बनाओगे ज़िंदगी में, कुछ अपना एथिक्स रूल अगर नहीं बनाओगे तो पैसा नहीं बनेगा, बस सिंपल से फंडा ही है। तो आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.